वेलकम प्यारे छात्रों, कक्षा बारहवीं का छत्तीसगढ़ बोर्ड का इतिहास का पेपर का सॉल्यूशन यहाँ पर आ चुका है। आप देख सकते हो सेट ए। इसमें पहले क्वेश्चन का आंसर आप यहाँ पर पढ़ सकते हो। हड़प्पा में जल संचय का अवशेष धौलावीरा से प्राप्त हुआ था। दूसरे क्वेश्चन का आंसर आप देख सकते हो, गणेश्वर जोधपुर। तीसरा क्वेश्चन, बुद्ध चरितम के रचयिता अश्वघोष थे। इसके बाद देखिए फ्रेंड, चौथा क्वेश्चन आप देख सकते हो, महाभारत में अभी श्लोकों की संख्या कितनी है? इकाई, ढाई, सैकड़ा, हजार, दस या लाख, यानी कि एक लाख है। इसके बाद देखिए पांचवें क्वेश्चन की तरफ बढ़े तो आप यहाँ पे देख सकते हो, धर्मसूत्र व धर्मशास्त्र नामक ग्रंथ संस्कृत में लिखे गए थे। छठवां क्वेश्चन, पुराणों की संख्या अठारह है। सातवां क्वेश्चन, कैलाशनाथम मंदिर महाराष्ट्र में स्थित है। अभी बात करते हैं आठवें क्वेश्चन की। आठवां क्वेश्चन आप देख सकते हो, गुरुवाणी सिख संप्रदाय से संबंध रखता है। नौवां क्वेश्चन, इतिहासकार भक्ति परंपरा को दो मुख्य वर्गों में बांटते हैं, सगुण और निर्गुण। इसके बाद बढ़ते हैं फ्रेंड देखिए दसवें क्वेश्चन की तरफ। बारहवीं शताब्दी में उड़ीसा के मुख्य देवता जगन्नाथ जी को श्री कृष्ण का स्वरूप माना गया है। इसके बाद बढ़ते हैं फ्रेंड ग्यारहवें क्वेश्चन की तरफ। देखिए ग्यारहवें क्वेश्चन का आंसर ये रहा, भारत में आने वाला सबसे प्रभावशाली सूफी सिलसिला चिश्ती सिलसिला है। बारहवां क्वेश्चन, तंबाकू का सेवन सर्वप्रथम अकबर ने किया था। तेरहवां क्वेश्चन, बाबरनामा ग्रंथ की रचयिता बाबर ने की थी। इसके बाद बढ़ते हैं फ्रेंड चौदहवें क्वेश्चन की तरफ, यानी राजस्व वसूली करने वाले अधिकारों को तहसीलदार कहते हैं। पंद्रहवां क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पर फटाफट से, मुगल काल में उगाई जाने वाली दो व्यावसायिक फसलों के नाम थे कपास और नील। सोलहवां क्वेश्चन, प्रथम गोलमेज सम्मेलन 12 नवंबर 1930 से 13 जनवरी 1931 तक लंदन में आयोजित हुआ था। सत्रहवां क्वेश्चन, महानदी का प्राचीन नाम चित्रोत्पला है, चित्रोत्पला था। इसके बाद बढ़ते हैं अठारहवें क्वेश्चन की तरफ, सती प्रथा को समाप्त करने के लिए अठारह सौ उनतीस में कानून बनाया गया था। इसके बाद बढ़ते हैं फ्रेंड देखिए उन्नीसवें क्वेश्चन की तरफ, संविधान सभा के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। बीसवां क्वेश्चन है, सिरपुर के लक्ष्मण मंदिर का निर्माण रानी बसाटा देवी ने राजा हर्षगुप्त की याद में कराया था। फ्रेंड वीडियो की डिस्क्रिप्शन में whatsapp group की लिंक मिलेगी, जरूर ज्वाइन कर लेना। इसका pdf फाइल download करना है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन से download कर लेना। धन्यवाद। अगर आपको किसी भी क्लास का किसी भी सब्जेक्ट में किसी भी क्वेश्चन में डाउट आता है तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि filo ऐप यहां पर आपके लिए एक बेहतरीन शानदार फीचर लेकर के आ चुका है, जिसमें टीचर जो आईआईटीएन है, एम्स के डॉक्टर हैं, वो लाइव में आकर के आपके क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। इसके लिए आपको क्या करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहां पर वहां से जाकर के filo ऐप को download कर लेना है, मोबाइल नंबर डाल करके रजिस्टर कर लेना है। उसके बाद अपनी क्लास को सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आप क्वेश्चन का फोटो खींचकर या क्वेश्चन को टाइप करके दोनों तरीके से अपने क्वेश्चन को पूछ सकते हो। चलिए मैं यहाँ पर एक क्वेश्चन का फोटो खींच लेता हूँ, सबमिट कर देता हूँ, उसके बाद सब्जेक्ट चूज कर लेता हूँ। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो लाइव में आकर के टीचर आपके क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। सबसे बेहतरीन बात है, इससे अच्छा और कुछ हो नहीं सकता। लिंक डिस्क्रिप्शन में जाइए, filo ऐप को download कीजिए।